हेलो गाइज, आज की इस लेक्चर में हम लोग details में डिस्कस करेंगे कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स in traffic. तो ये traffic engineering जब हम लोग पढ़ेंगे उसमें details में और डिस्कस करेंगे। बट कुछ लोग हैं, कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा था कि conflict points in traffic survey में क्या होता है कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स, तो मैंने इसलिए स्पेशली ये लेक्चर लाया है कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स in traffic. तो कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स क्या होता है ट्रैफिक में, उसके बारे में details में हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो कॉन्फ्लिक्ट मीन्स आपको समझ में आ रहा होगा कि कॉन्फ्लिक्ट मीन्स क्या होता है। कॉन्फ्लिक्ट मीन्स होता है टकराव, और एक ऐसा पॉइंट्स ट्रैफिक का जहां पर एक व्हीकल दूसरे व्हीकल्स के टकराने की संभावना जो प्रोबेबिलिटी रहती है वो ज़्यादा हो जाती है, तो उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स in traffic. तो हम लोग डायग्राम के साथ भी देखेंगे, उससे पहले हम लोग लैंग्वेज में देख लेते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स होता क्या है ट्रैफिक में। Traffic conflict points is the intersecting point between different traffic movement paths. Traffic conflict point can be grouped into crossing, merging and diverging types. तो कॉन्फ्लिक्ट ट्रैफिक में जो कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स होता है वो कब ये होता है, अकर्स होता है intersecting point between different traffic movements path. Traffic conflict point can be grouped into, जब क्रॉसिंग होता है, मर्जिंग होता है एंड डाइवर्जिंग होता है। तो क्रॉसिंग कब होता है, सपोज अगर हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर एक लेन इधर से जा रहा है और दूसरा लेन यहाँ बीच से क्रॉस कर रहा है, तो इसमें क्या होगा कि अगर व्हीकल्स का मूवमेंट दोनों तरफ से हो रहा है तो ये वाला पॉइंट हमारा कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट हो जाए, क्योंकि इधर से भी व्हीकल्स का मूवमेंट होगा, इधर से भी व्हीकल्स का भी मूवमेंट होगा और चारों तरफ से व्हीकल्स का मूवमेंट होगा। तो जब चारों तरफ से व्हीकल्स का मूवमेंट होगा तो उसमें जो यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट होगा तो इसको हम लोग बोलते हैं, यहाँ पर जब सारे व्हीकल्स एक जगह इकट्ठा होंगे तो उसको हम लोग उस पॉइंट को कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स in traffic बोलते हैं। तो ये क्रॉसिंग हो गया। मर्जिंग क्या होता है, it is the convergence of separate stream of traffic into a single stream. तो मर्जिंग मीन्स होता है कि separate stream of convergence of separate stream of traffic into a single stream. तो मर्जिंग मीन्स होता है कि सपोज अगर ये लेन है हमारा और ये दूसरा लेन है, तो आगे में जा कर के क्या होता है कि ये दोनों लेन को एक ही में मर्ज कर दिया जाता है और इधर से जो व्हीकल्स का मूवमेंट हो रहा है और इधर से जो व्हीकल्स का मूवमेंट हो रहा है ये सारा क्या होता है इसी में घुस जाता है। तो ये वाला मूवमेंट इधर से आने वाला व्हीकल्स इधर आ जाता है, लेकिन इधर से जो जाने वाला व्हीकल्स होता है वो दोनों का कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट हो जाता है ये, क्योंकि दोनों जा रहा है इधर से लेकिन आ रहा है इधर से, बट यहाँ पर आने के बाद क्या होता है, ये भी इधर इस पॉइंट पे आ जाता है और इधर से आने वाला भी इस पॉइंट पे आ जाता है, तो ये पॉइंट हमारा Conflict point हो जाता है। तो ये एग्जाम्पल है किसका, मर्जिंग का, रोड को मर्ज कर देता है, एक ही में मिला दिया जाता है, तो उसको हम लोग Conflict point बोलते हैं। जब किसी भी रोड का वे को, रोडवे को सिंगल लेन है और ये डबल लेन टू वे है, तो एक लेन से ट्रैफिक आ रहा है और दूसरा लेन से ट्रैफिक जा रहा है, लेकिन आगे जा कर के कुछ क्या होता है कि इधर से आना हो रहा है और जाना हो रहा है तो उसको मर्ज कर दिया जाता है। जैसे इधर से आ रहा था और इधर से जाना हो रहा था, लेकिन आना जाना दोनों को एक ही जगह मर्ज कर दिया गया इस पॉइंट पर, तो ये हमारा हो गया Conflict point. और नेक्स्ट क्या है, डाइवर्जिंग टाइप। तो डाइवर्ट डाइवर्जिंग मीन्स क्या होता है कि डाइवर्ट कर दिया गया। सपोज अगर यहाँ से हमारा कोई भी लेन है, डाइवर्जिंग मीन्स होता है कि when a single stream of traffic is divided into separate streams it is called diverging. यहाँ से सब कोई एक ही लेन में जा रहा है, बट यहाँ पर क्या होता है, इसको डाइवर्ट, कुछ को डाइवर्ट कर दिया जाता है और कुछ को इधर से भेज दिया जाता है। तो जो इधर से आने वाला होता है वो इधर घुस जाता है और कुछ इधर से जाने वाला इधर आता है, लेकिन ये वाला पॉइंट जो होता है वो हमारा क्या होता है, Conflict point होता है, क्योंकि यहाँ पर तो सब कोई एक ही रूट से जा रहा है और इस पॉइंट में क्या होता है, ये इधर चला गया और ये इधर चला गया, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Conflict point. तो यहाँ पर एक बार हम लोग थोड़ा और डिटेल्स में समझ लेते हैं कि यहाँ पर मूवमेंट जो हो रहा है व्हीकल्स का, तो इधर से जा रहा है और इधर से आ रहा है, बट यहाँ पर क्या है, इस जगह जा कर के ये वाला लेफ्ट वाला को डाइवर्ट कर दिया जाता है और ये वाला इधर से यहाँ पर आ जाता है, तो ये वाला पॉइंट क्या होता है हमारा Conflict point. तो उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा कन्फ्लिक्ट पॉइंट्स in traffic क्या होता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।